हेलो एवरिवान, वेल्कम बैक तो माई चैनल जिद्धो तोनों सारे नूँ पताया थे अपनाती पंचाब बीच प्रेक्टिस कर देया पहला मैं तोनों अल्रेडी वोकेबलरी करा चुक्की है देहून आपा डालोग दी प्रेक्टिस करांगे ते अपा मैडिकल दी पूरी वोकेबलरी कम्प्लेट किती है ता आप मैडिकल तो स्टार्ट करते हैं ताके तोसी अपने डालोग प्रेक्टिस भी नाल दी नाल शुरू कर दो जे तो अडिकोल अल्रेडी डालोग है गी है तो वेल और गूट जे नहीं है कि तो मैं तो सारे डालोग करवाओंगी नाल दी नाल ते फस्ट डालोग जोड़ा आप स्टार्ट किता है वो हिप रिप्लेस्मेंट ते उत्ते है ते जे तो अनु नहीं हांदे ते तुसे मेरे पिछले वीडियो ते जाके सिख सकते हूं भी नोट टेकिंग किद्धा करनी है ते पेपर जो तुसे किए एक्सपेक्ट करना ते किद्धा पेपर जो बूलना तो लेट स्टार्ट एह हैगा डालोग बिट्विन दॉक्टर एल्सा अन और्थोपेटिकल सर्जन और इस कंसर्टिंग पुझाबी स्पीकिंग मैं मिस्चर मान रिकार्डिंग हिप रिप्लेस्मेंट सर्जी ता यह विल बी अंडर गोईंग सबते पहला जिदा था अनू बता है आपा एदे विच दो लाइन ड्रो करनी है जिदे विच आपा जड़े डॉक्टर ते पंचापी स्पीकिंग मैं ता नाम आपनो अल्रेडी दिता हो आपा दो नू पासे लिख लेना इधा रीजन ही है ता कि बाच आपनो अनू नाम लिखना ना आपावे जिन्नी मैक्सिमम इन्फरमेशन ता नू इंट्रोक्षन दे विच मिली ओ तुसी नाल दी नाल लिखनी जुरूरी है सेकेंड स्टैप अपना की होएगा आपा ए मैंशन करना वी किदर इंग्लिष टू पंजाबी है ते किदर पंजाबी टू इंग्लिष है Mr. Maan and Dr. Elsa, obviously Dr. Elsa English girl कर दिया है तो उन्हों आप पिंजाबीच कनवर्स करना है तो जो Mr. Maan पिंजाबीच कर रहे है उन्हों आप इंग्लिच कनवर्स करना है सबतो दो बडी निस्टेक से थे ही हुन दियाने तो उसी इंधा मेडल हो ताकि तुस्टनों दोनों लेंग्विजयों आन दियाने तो तुस्ट दोनों लेंग्विजयों बोल सकते हो इस करके ए सबतो इंपोर्टेंट हन दा English तो पुनजाबी, पंजाबी तो English लिखो तो आ आपा आंसर्ज मैच करांगे ताकि तुसी अपनी नाल देनाल प्रैक्टिस करो ते फर्स्ट डालोग में ता नुएक वर रिमाइंड कर वादेनिया वी किद्धा करने हुंदे सीगे ते नोट टेकिंग किद्धा लानी हुंदे सीगे ते नेक्स्ट तुसी अपने आप करियो ते फर एंड ते आपांसर्ज ते लिकर दे हैं ओकी लेट स्टार्ट स्टार्ट साश्री काल एल्सा मेनू एह सुनके कि मेरा चूला बदलना पव बड़ी फिकर लगी हुई है मैनू जुराही तो बड़ा डार लगदा है कि कोई होड़ चारा नहीं है लुक वट आप रिटन स्टकाल डॉक्टर एल्सा आपका उपडर पता है अपनो नाम की यह ते उस्टकाल लिख लेया है उस तो बाद डॉक्टर लिख लेया है उस दबाद कि होड़ागर बदलना पूब बड़ी फिकर लगई हुई है ओदेवी लिखिया है मैं हिप चेंज फिकर फिकर मेरे दिमाग जो स्टाइम नहीं आया तब मैं फिकर लिख लिए थाकि मैं बाच्चों सोग नेक्स्ट की उन्हें की किया है मैंनों जो राही तो बड़ा डर लगदा है अफ्रे यह मैं कहना की है. So, एदा आएगा, साश्री कॉल डॉक्टर एल्सा. Good morning, डॉक्टर एल्सा. मैंनू ए सुनके कि मेरा चूला बदलना पहु बड़ी फिकर लगगी हुई है. As I heard, I need to get my hip replaced. I am very worried about it. I am afraid of surgery. मैंनू जुराही तो बड़ा डर लगदा है. I am afraid of surgery. की कोई होड चारा नहीं है. Is there any other option? तो इस तरह आप आएगा डालो, complete करांगे. Next, अपने कुल डाल लगएगा, डॉक्टर एल्सादर, जो की अद्दा साथा. Good morning, Mr. Maan. There is nothing much to worry about. Your hip joint cartilage is completely worn out and non-surgical methods will not prove to be effective. So, एदी, अपके अद्दा लिखांगे. Good morning, Mr. Maan. Sashikal Mr. Maan. या good GM Mr. Maan. There is nothing much to worry about. No worry. फिर नेक्स अपने कुल डालो, hip joint cartilage is completely worn out and non-surgical methods will not prove to be very effective. इदा लिखांगे, hip cartilage worn, non-surgical will not be effective. सश्रिकाल मिस्चमान तो अनू चिंता करन दीज जरूरत नहीं हैं. तो अड़े चूले दी नरम हड़ी टुट चुकी हैं. बिना जराही वाले विकल्ब परभावशाली या असरदार नहीं होंगे. मैं आते तो अनू दो आप्शन देती हैं, तो उसे कुछ भी यूज कर सकते हों, पर make sure एकी यूज करी हों. इदर असरदार और परभावशाली. हूँ next में तो अनू सिरफ डायलोग्स बोलूँगी, ते ओधे अंसर आपा लास्ट टैली करांगे. एजस्ट में तो अनू प्रैक्टिस लगी दस्टे से, ये एक दो. लट्स स्टार्ट. पर मेरी उमर सिरफ पंताली साल है. मैंनू डर है कि मैं सारी उमर बस कुछ ना करन जोगी ना हो जावा. अप्रेशन दा ना ही सुन के डर लगदा है. कि तुसी मैंनू इस बारे कुछ होर दा सक्दे हूँ? I'm just 45 years old. I'm scared that I'll be good for nothing. Hearing the word operation scares me. Will you be able to tell something more about it? Okay, next dialogue is from Dr. Elsa. Hip arthoplasty is a type of surgery to replace damaged parts of the hip with man-made parts. During the surgery, damaged bone and cartilage are removed from the hip joint and will be replaced with the prosthesis made of metal, plastic or ceramic parts. चूले दी arthoplasty एक जुराही है जो चूले दी अंगानू खराब बनावती अंगानाल बदल के हुंदी है. जुराही दे दोरान चूले चो खराब हड़ी ते नरम हड़ी नू कड़ के तातू plastic एक प्लास्चिक एक सेरामिक दे बनावती अंगानाल बदल दित्ता जावेगा. इस जुराही नू किन्ना समा लगगेगा ते की मेनू बेहोशी दी दवाई दित्ती जावेगी? की कोई कट चीरफाड वाली जुराही हो सकदी है? how much time this surgery would take? will I be given any medicine to be unconscious? is there another uninvasive surgery possible? ould I嗎? the surgery usually takes 2-3 hours you will be given a general anesthetick which makes you fully unconscious or a spinal anesthetic which numbs the lower half of your body There are specially designed surgical instruments which can be very helpful to carry out minimally invasive hip replacement एह जुराही दो तो तिन कंटे लेंदी हैं तहानू पूरी तरह सोन करन वाली दवाई या फिर रीड दी हडी वाली दवाई जो की तो अडे शरीर दे निचले हिस्से नू सुरन करन वाली होवेगी बहुत सारे जुराही दे यंतर हन जो काट चीर फार नाल चूला बदलन ले सहाय खान नेक्स्ट आलग डॉक्टर, मैं जुराही संबंधी जुडे खत्रेयां बारे जानना चाउंदा हां की तुसी मैंनू इस बारे दा सकदे हूँ तक ही मैं एक बार इस नू करवान तो पहला सोच विचार कार लवाँ डॉक्तर, I वोट लाक तो चाउ थाल सही बारे सक्देवगा थाजी करे ठीक्टर बारे सト्वारा जू की जूत है लग्टर चार बदाना था तो जी करे चाने को बारे सक्का बारे सक्टर बारे सिंट तो एकी अकाई टियू ब्लड क्लोट्स, इंफेक्शिंस, कॉंटिनुट पेट एंड हिप डिस्लोकेशन, एस्पेशली इन दे फर्स्ट फ्यू मंथ्स आफ्टर सर्जुरी. चूला बदलन दी जुराही, जादा तर सुरक्य तते परभावजाली मन्नी जान्दी है. कुछ कठी नामा, जिमें की, खून दा जमना, दर्द होना, चूले दा हिल जाना, पहले कुछ महीनिया विच आ सक्दिया हैं. नेक्स टालोग जालोग जालोग How long will it take me to get good? Next dialogue You will probably spend few days in hospital after the surgery. Most people will be encouraged to walk With the help of walking support soon after the surgery You will be advised on how to take care of your new hip And avoid dislocation तुसी जुराही तो कुछ दिन बाद हस्पताल विछी रहोंगे जादातर लोग कानू जुराही तो बाद मदल तद नाल तुरन लई केया जानता है अते तुसी अपने नमे चुल्ले दा किदा त्यान रखना है तो अनू ए भी दस्चय जावेगा Next dialogue की इस तो इलावा मैननू होर भी कोई पर हेज करना पवेगा अते नाल ले डॉक्टर साइबा इस जुराही ते मेरा किनना को खर्चा आजावेगा Do I need to take care of anything else as well? And doctor, how much will it cost me to get the surgery done? Next dialogue You will be advised to avoid certain movements such as twisting your hip inward and outward or not crossing your legs and follow a physiotherapy program in first 6 weeks after surgery You will have to bear out pocket expenses only तानू कुछ खास हिल डूल जीवें की चूले दा अंदर बार मोड़ना या फिर लत्तानू मोड़ना नहीं अते तानू पहले 6 मिन्ने फिजो थारपी कराणी पएगी तानू खर्चे लेई सिरफ कुझ ही खर्चा देना पवेगा नेक्स डालोग ए सारी जानकारी देन लेई ता अड़ा तन्वाद मैं इस बारे सोच विचार करके अते अपने परिवार नाल सला करके तानू इस बारे दसांगा तुसी अपना समलो ते उस तो बाद मैंनू आके दसना जदो तुसी त्यार होओ तुसी कम्प्लीट सार डालोग मैं तान्नू डालोग दे नाल नाल अंसर दसेया ताकि तान्नू नाल नाली पता लाग जे ते फिर मैं बाद मैं आच और रिलाईस गिता वे तुसी कम्राद डालोग तान्नू डालोग दे लिखे हो याए आके तो तान्नू आट्स हाओ वी प्रेक्टिस अगर तुन कोई होड तरीका जाहिए ता मैंनू दसो तान्नू पर बालोग तान्नू खर वोच्व प्रॉड दूक्ति लिखे वी प्रॉड प्रॉज।